नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप सब? आशा करती हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे, फैमिली फ्रेंड्स के साथ खुश होगे और कुछ नया ज़रूर सीख रहे होगे। मैं भी नया काम ही कर रही हूँ। आप देख सकते हो इस टाइम टेरेस पर ही है बेटा। बड़ी मुश्किलों से मैं इसको ज़रा सा काम करवाने के लिए तैयार किया है। लगभग ढाई के करीब टाइम हो रहा था, मैं खा रही थी खाना, तो इसको बोला बेटा इस मिट्टी को फैला दो। ये मिट्टी नहीं है, आगे बताती हूँ आखिर ये है क्या। कमाल की रेमेडी बन रही है आपके बालों के लिए, आगे बताऊंगी कैसे बनाना है। और ये देखिए, इसके यूज़ करने के बाद बालों की चमक, बालों की लंबाई, अगर आपको भी बाल ऐसे चाहिए तो प्लीज़ चैनल पर बने रहें और हमें सपोर्ट करने के लिए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर ले, बेल आइकन को प्रेस कर दे। आज की रेमेडी बहुत ही कमाल की है, हमेशा आप यूज़ कर सकते हो इसको, सर्दी गर्मी बारिश कभी भी हो, जब आपको टाइम मिले तब यूज़ करो। ऐसा नहीं है कि नहाने से पहले लगाना, नहाने के बाद लगाना, जब आपके पास टाइम हो तब इसको यूज़ करो। और इसका इफेक्ट तो आपके सामने स्क्रीन पर चल ही रहा है। लगातार यूज़ करोगे तो मुझसे भी घने काले लंबे बाल हो जाएंगे आप सबके। यूज़ ज़रूर करो, कितनी बार यूज़ करना है वो मैं आपको आगे बताती
तो ये देखिए प्यारी सी बर्ड जो है वो खिलना स्टार्ट हो गई है। ये देखिए एक साथ ही यहाँ से चार पांच फ्लावर एक साथ खिलेंगे, बर्ड ऊपर से नीचे तक बनी हुई है। बहुत बार मैंने दिखाया है, फिर से दिखा रही हूँ ताकि आप भी इस टाइम पर जो प्लांट है आपके रिपोर्ट कर दो, नए प्लांट ले लो, कटिंग लगा लो। बहुत से वीडियो शेयर कर चुकी हूँ, फिर भी नहीं देखा है कुछ तो चैनल पर जाकर एक बार देख सकते हो कौन कौन से प्लांट की कटिंग आप लगा सकते हो। और अगर आप कमेंट करोगे तो मैं आपको बता दूंगी कि बिल्कुल लो मेंटेनेंस पे या फिर आ, बिल्कुल केयर नहीं जो मांगते बिगिनर्स के लिए जो प्लांट है वो मैं उन सब का नाम आप सबके साथ शेयर कर दूंगी अगर आप कमेंट करोगे तो। चलिए आगे बढ़ते हैं अपने गार्डन में। छोटा सा अपडेट दिखाते हुए चलती हूँ आपको। ये देखिए मैंने टोमेटो का प्लांट रिपोर्ट किया था, ये कहीं और अपने आप ग्रो हुआ था, वहाँ से रिपोर्ट किया था। मूली बहुत अच्छी चल रही है, सीड बनने लगे हैं। मैं इसके सीड नहीं चाहिए मुझे, मैं इसको कट कर लूँगी। सीड मेरे पास बहुत सारे हैं। ये कुछ मैंने बीन्स के प्लांट लगाए थे, अच्छे खासे चल रहे हैं। अगेन यहाँ पर दूसरी तरह की मूली है, बहुत अच्छी चल रही है। कुछ मूली इसमें रेड है, कुछ वाइट है, बहुत अच्छी चल रही है। और ये देखिए हमारा टोमेटो का प्लांट जो कि मैंने अभी मेरे ख्याल से चार पाँच दिन पहले ही रिपोर्ट किया था, ग्रोथ बहुत अच्छी है। नीचे सारा गार्डन का लकड़ियाँ शकड़ियाँ है सब कुछ। और बर्ड देख लो आप, यहाँ पर बर्ड बनने लगी है। चलिए आज का वीडियो बहुत कमाल का है, बहुत ही अच्छा वीडियो है, एंड तक ज़रूर देखना। आपको दिख रहा होगा यहाँ पर कबूतर के लिए मैंने दाना डाला है, कबूतर खा रहा है और मुझे उसी तरफ जाना है तो सॉरी बाद में आके खा लेना। ये है मेरी खाद की टंकी जो कि मैं पिछले I think तीन साल से तीन साल से लगातार इसमें खाद बना रही हूँ।
और पूरी विंटर या पूरी समर हम इसको भरते हैं और जैसे ही मार्च आता है तो मैं इसको खाली कर देती हूँ, क्योंकि मार्च में धूप अच्छी होती है। इसके अंदर का जितना भी खाद वाद है वो सब निकाल कर मैं सुखाऊंगी। तो ये सब तो मैंने ऐसे ही लगा रखे हैं, कटिंग की थी ना तो मैंने लगा दिया था कि अगर मन करेगा तो इनको कहीं और लगा देंगे, आ, बस ऐसे ही धूप में सूखने से अच्छा है कि मैं यहाँ लगा दूँ, ठीक है। तो आज मैं इसको खाली करने वाली हूँ। कुछ प्लांट है उनको रिपोर्ट कर दूँगी, कुछ कटिंग लगाई है वो भी रिपोर्ट कर दूँगी और इसको खाली करूँगी। बहुत अच्छा, मतलब कि मैंने इसको लास्ट ईयर कहाँ तक बताऊँ, ऊपर तक फिल किया था। वीडियो देख लेना, लगातार दो साल से आप सबके साथ वीडियो शेयर कर रही हूँ। ऊपर तक मैंने फिल किया था। मुझे उस तरफ लग रहा है हस्बैंड ने कुछ नई चीज़ें डाली हैं, वो नहीं अभी बनी होंगी। तो इस एरिया से मैं कोशिश करती हूँ पहले निकाल लूँ और उसके बाद फिर इसको दोबारा से फिल करेंगे। फिल करेंगे मतलब वहाँ पर देखो मैंने दो तीन कंटेनर भरे रखे हैं और एक ये भरा रखा है पत्तों से। तो अब आगे जो कुछ भी गार्डन में से निकलेगा वो सब मैं इसमें डालती जाऊँगी और फिर अगले साल हमें फिर से खाद मिलेगा। एक यहाँ पर ये मिर्च का प्लांट था, इसमें कुछ गड़बड़ शड़बड़ हो गई है, इसको भी निकाल दूँगी मैं। चलिए बहुत लंबा वीडियो हो जाएगा, शॉर्टकट में करके फिर आपको दिखाती हूँ मैं इसे।
तो चलिए दोस्तों, अब आप सबके साथ रेमेडी स्टार्ट करते हैं। कैसे बनाएंगे, बहुत ही कम चीज़ों से बनकर तैयार हो जाती है और बहुत अच्छा रिजल्ट मिलता है। इस टाइम आप सबके घर में अदरक ज़रूर पड़ा होगा। आधा इंच एक इंच के करीब मैंने अदरक ले लिया है। गार्डन में बहुत सारी कटाई कर रही हूँ तो ये मैं लाई हूँ कुछ डंडियाँ, बहुत इंपॉर्टेंट है आपके बालों की ग्रोथ के लिए, आपकी पूरी बॉडी के लिए। ये है मीठे नीम की डंडियाँ या कटिंग बोल सकते हो, मीठे नीम की ब्रांचेस हैं ये जिनको मैंने कट कर लिया है और अदरक को भी कट कर लिया है। इन सबको मैं कूटूंगी। जी हाँ, आप चाहो तो इनको पीस सकते हो, लेकिन इनको सिर्फ क्रश करना है। पीसने से इनके अंदर का सब कुछ बाहर निकल सकता है, लेकिन जो रेमेडी मैं आपको बता रही हूँ आपको उसी तरीके से बनाना है। अच्छी तरीके से मैंने इसको कूट लिया है, क्रश कर दिया है और कूटने के बाद आप देख सकते हो उनके अंदर का जो जूस था वो थोड़ा सा बाहर निकल गया है। मैंने एक बर्तन ले लिया है। अब इस बर्तन में मैं यूज़ करने वाली हूँ यही चीज़ें। पहले मैं इनको इसके अंदर डाल देती हूँ यहाँ पर। तो देखिए मैं इसके अंदर इसको डाल देती हूँ। ये देखिए अच्छी तरीके से आप इसमें डाल लेना चम्मच वगैरह की हेल्प से निकाल कर। और लगभग एक से डेढ़ गिलास के करीब मैंने इसमें नॉर्मल पानी लिया है। थोड़ा सा पानी अपनी ओखली जो होता है उसमें भी डालकर मैंने इसमें घुमाकर पानी इसको डाल दिया है इसमें। अब हम इसको गैस पर रखकर अच्छी तरीके से बॉईल करेंगे, क्योंकि हम यहाँ पर बना रहे हैं दुनिया का सबसे अच्छा हेयर टॉनिक। जी हाँ, हेयर टॉनिक बोलो, हेयर टोनर बोलो, कुछ भी बोल सकते हो आप। इसको बिल्कुल लो टू मीडियम फ्लेम पर रखकर आपको बहुत अच्छी तरीके से बॉईल करना है। पानी का कलर आप देख सकते हो किस तरह से चेंज हो गया है। यहाँ पर मैंने इन दोनों चीज़ों के अलावा और कुछ भी यूज़ नहीं किया है। अगर आपके पास ये ब्रांचेस नहीं है तो प्लीज़ ये प्लांट ले लो और इसकी रिपोर्टिंग वगैरह का वीडियो अगर आपको चाहिए तो प्लीज़ कमेंट कर देना, या फिर मेरे गार्डनिंग चैनल पर जाकर आप देख सकते हो कि कैसे इसकी रिपोर्टिंग करनी है, क्या इसकी क्या टिप्स होती है। बहुत कमाल का प्लांट है ये, मीठा नीम या फिर करी लीव्स का प्लांट है ये। बहुत अच्छी तरीके से मैंने इसको बॉईल कर लिया है। लगभग एक गिलास अगर आपने पानी लिया है तो वो आधा गिलास हो जाना चाहिए, इतनी अच्छी तरीके से इसको बॉईल कर लेना। अब यहाँ देखिए पानी का कलर बिल्कुल ही चेंज हो गया है। धीरे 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 करके मैंने इसको अच्छी तरीके से पका लिया है।
आप इस वाले टोनर को एक दिन में कम से कम दो बार यूज़ करना, जब भी आपके पास टाइम हो तब इसको यूज़ करो। और चाहे कोई भी हो, लड़का हो या लड़की हो या फिर कोई लेडीज़ हो, कोई भी हो, चाहे वो इसको ज़रूर यूज़ करके देखे। जिनका बहुत ज़्यादा हेयर फॉल हो रहा है, जिनको अपने बालों को लंबा करना है, घना करना है, उनके लिए तो बहुत ही कमाल का है ये। फर्स्ट यूज़ में ही आपको पता चल जाएगा कि आपके बाल कैसे घने घने से दिखाई देने लगे हैं। तो देखिए मैंने इसको छान लिया है और ठंडा कर लिया है। अब ठंडा करने के बाद दो से तीन चीज़ें इसमें ऐड करेंगे जो आपके बालों को उगने में, लंबा करने में बहुत ज़्यादा हेल्प करती हैं। कैस्टर ऑयल, ये मार्केट में इजीली अवेलेबल है। मेरे हेयर थोड़े से ऑयली हैं तो मैं बहुत ज़रा सा ऑयल डालूंगी, मतलब कि आधा चम्मच। ये बहुत मोटा होता है तो आपको आधा या एक चम्मच ही डालना है, इससे ज़्यादा मत लेना। मोटा ऑयल होता है, बहुत चिपचिपा होता है, लेकिन ये आपके बालों की ग्रो करने में बहुत ज़्यादा हेल्प करता है। आप इसके बारे में गूगल पे सर्च करके देख सकते हो इसके बेनिफिट के बारे में। इसके बाद मैंने लिया है ट्री ट्री इसेंशियल ऑयल, जो मार्केट में इजीली अवेलेबल है और डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक है, ज़रूर चेक कर लेना। मैं काफ़ी सालों से इसे यूज़ कर रही हूँ, तो मैं यहाँ पर सात आठ ड्रॉप डालूंगी। अगर आप पहली बार या दूसरी बार यूज़ कर रहे हो तो प्लीज़ दो से तीन ड्रॉप ही डालना, इससे ज़्यादा मत डालना। इसके बाद देखिए इसको अच्छी तरीके से हम पहले मिक्स कर लेंगे और मिक्स करने के बाद देखोगे कि आपको ऐसा लगेगा कि हमने जो ऑयल डाला है वो ऊपर ऊपर तैर रहा है, लेकिन कोई बात नहीं, जब आप इसको अपने हेयर पर अप्लाई करोगे, चाहे तो कॉटन से कर लेना, चाहे तो स्प्रे बोतल में भर के कर लेना, जब भी आप इसको अप्लाई करोगे तो अगर स्प्रे बोतल में है तो अच्छी तरीके से इसको हिला लेना बोतल को, ताकि अच्छी तरीके से मिक्स हो जाए। और अगर कटोरी में है तो जब भी आप इसको लगाओगे कॉटन की हेल्प से तो आप इसको अच्छी तरीके से मिक्स कर लेना। इसको लगाने के बाद आपको बाल वॉश करने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। एक दिन में जैसे कि मैंने आपको बोला दो से तीन बार लगाओ, और जब आपको लगे कि बाल बहुत ज़्यादा गंदे हो गए हैं तब आप हेयर वॉश कर सकते हो शैम्पू से। ये देखिए रिजल्ट। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक शेयर कमेंट ज़रूर करना, चैनल को सब्सक्राइब।